हेलो फ्रेंड्स, चलिए हम आपके लिए फिर से लेकर आए हैं ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए ड्रेस, जो बनाने में बिल्कुल इजी है, जिसे आप आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए, ये ज़ीरो से भी जो छोटे kanhaji होते हैं उनके लिए हमने ये बनाई है और ज़ीरो नंबर kanhaji को भी ये आराम से आने वाली है। और घेरा हमने जिस तरह से हमने बड़ा घेरा बनाते हैं उसी तरह से ये चारों तरफ हमने इसका घेरा बनाया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से बन के आई है ड्रेस एकदम। इसी तरह की ड्रेस हम आपको ये बताने वाले हैं किस तरह से हमने ये बनाई है। ये देखिए, इसमें छोटे-छोटे ये हमने इस तरह से ये कंगूरे भी लगा दिए हैं। ये देखिए, तो इसी साइज की मैं आपको यहाँ पे बहुत ही प्यारी सी ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए ड्रेस बताने वाली हूँ। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर LIKE करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएँ ये हमारी ड्रेस आपको कैसी लगी। तो चलिए हम इसी में की आपको दूसरी ड्रेस बनाना बताते हैं। तो चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएँ ये हमारे लड्डू गोपाल जी की ड्रेस प्यारी सी आपको कैसी लगी। तो चलिए हम ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए यहाँ पे आपको ड्रेस बनाना बताते हैं किस तरह से मैंने इसको बनाया है। लिए मैंने ये कलर लिया है, तीन प्लाई वाली उल्ली है और मैंने ये सिंपल ही उल से बनाया है और पर सॉफ्ट वाली उल से मैंने इसको बनाया है। तो इसमें हमने टेन नंबर सिलाई ली हुई है और लास्ट में हम नीचे इसमें वाइट लगाने वाले हैं। तो चलिए ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए हम यहाँ पे बारह फंदे डालेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे इस तरह से मैं बारह फंदे डाल लेती हूँ। ये देखिए बारह फंदों से ही मैंने इसको बनाया है और बिना जालियों वाली मैंने आपको ये ड्रेस बताई हुई है। तो चलिए मैं यहाँ पे इस तरह से बारह फंदे डाल लेती हूँ। इसके आगे आपको दिखा देते हैं फिर। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बारह फंदे डाल लिए हैं और बारह फंदे डाल के हम यहाँ पे ये देखिए ये एक सिलाई इस तरह से बॉर्डर बना लेंगे सबसे पहले। ये देखिए ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए हमने बारह फंदे ले लिए हैं और ज़ीरो से भी जो छोटे kanhaji होते हैं उनके लिए हमने ये ड्रेस को बनाया है इस तरह से। बहुत ही छोटे kanhaji के लिए हमने तो यहाँ पे ये देखिए एक सिलाई बना चुके हैं और उल्टी सिलाई को भी बना लेते हैं इसी तरह से। और बिना जालियों वाली मैंने आपको ये ड्रेस बताई हुई है, इसमें मैंने कहीं भी जाली नहीं डाली हुई है। उसी तरह से हम आपको ये तो यहाँ पे ये देखिए मैंने एक सिलाई बना ली है। इसके बाद हम यहाँ से ये देखिए पहले फंदे को उतारेंगे और हर फंदे से फंदा हम बढ़ा लेंगे इस तरह से। ये देखिए तो यानी कि दस फंदों पे मैं यहाँ पे फंदे बढ़ाऊँगी, दो फंदों पे नहीं बढ़ाऊँगी। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ तक बढ़ा लेते हैं फंदे और लास्ट वाले फंदे पे नहीं बढ़ाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे हर फंदे से फंदा बढ़ा लिया है। अब यहाँ पे हम इस तरह से ये देखिए ये देखिए उल्टी सिलाई को हम इस तरह से बना लेंगे। फंदे बढ़ाने के बाद उल्टी सिलाई को बना रहे हैं। तो दो सिलाइयाँ यहाँ पे हो चुकी हैं ये। ये देखिए, एक सिलाई हमने बॉर्डर बनाया है, दूसरी सिलाई पे फंदे बढ़ा लिए हैं और उल्टी सिलाई को भी यहाँ पे बना लिए हैं। ये देखिए, अब ये हमारी दो सिलाइयाँ हो चुकी हैं यहाँ पे। ये देखिए, इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने पूरी सिलाई को दो सिलाइयाँ सीधी बना लेनी है। ये देखिए, दो सिलाइयाँ हो चुकी हैं बॉर्डर लगा करके, चार सिलाइयाँ हो जाएँगी। तो दो सिलाइयाँ सीधी सीधी इस तरह से बना लेते हैं, आगे फिर दिखा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे चार सिलाइयाँ बना ली हैं और हम उल्टी तरफ हैं। उल्टी तरफ हम चौथी सिलाई पे यहाँ पे अपना बाजू घटाएंगे। चार सिलाइयाँ मैंने ये यहाँ पे ये देखिए गले के साथ बना ली हैं। एक, दो, तीन, चार, चार सिलाइयाँ यहाँ पे टोटल बना ली हैं। अब यहाँ से हम अपना ये देखिए चार फंदे हम यहाँ पे कंधे के लिए रख लेते हैं। ये देखिए चार फंदे मैंने कंधे के लिए रख लिए। यहाँ पे हम बाजू के फंदे घटा रहे हैं। ये देखिए एक और ये दो और ये तीन और ये देखिए चार। चार फंदे मैंने कंधे के लिए बना लिए हैं, ओ सॉरी बाजू के लिए घटा दिए हैं। ये देखिए इस तरह से, इसी तरह से मैंने इस ड्रेस में भी घटाए हुए हैं। अब आगे के हम पीठ वाले फंदे दो, तीन, चार, पाँच और लास्ट के फंदे काउंटिंग कर लेते हैं, दो और ये देखिए यहाँ पे चार फंदे मैंने ये पीठ के लिए बना लिए हैं। अब यहाँ से हम चार फंदे बाजू के लिए घटाएँगे। ये देखिए, एक, दो, और ये देखिए तीन, और ये देखिए चार। अब आगे के चार फंदे हम कंधे के लिए बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो दोनों बाजू मैंने यहाँ पे ये देखिए इस तरह से ये घटा ली है। ये देखिए, इसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ पे पूरी सिलाई को उल्टा बना लेंगे और यहाँ पे मुझे दो सिलाइयाँ इसी तरह से बना लेनी है। ये देखिए, तो दो सिलाइयाँ यहाँ पे उल्टा उल्टा बनाते हैं बाजू घटाने के बाद। ये देखिए, बाजू के फंदे घटाने के बाद मैंने दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना ली हैं। इसके बाद हम यहाँ पे ये देखिए चोली हमारी बनके कंप्लीट है। ये देखिए अच्छे से बाजू बन गई हैं ये दोनों। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम हर फंदे से फंदा बढ़ा लेंगे घेरे के लिए। ये देखिए, और ये दो सिलाइयों पे फंदा हम बढ़ाएंगे। इस तरह से एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा बनाया और एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा सीधा। तो चलिए दो सिलाइयों पे फंदे बढ़ा लेते हैं घेरे में। इसके बाद इसका नीचे का घेरा बनाएंगे जिस तरह से मैंने इसमें बनाया है। तो चलिए बढ़ाते हैं इसी तरह से। दो सिलाइयों पे हम फंदे बढ़ा लेंगे और इसके बाद आपको फिर दिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो सिलाइयों पे फंदे अपने बढ़ा लिए हैं। ये देखिए, और यहाँ पे घेरे में दो सिलाइयाँ हो चुकी हैं फंदे बढ़ाते हुए। अब इसके बाद यहाँ पे ये टोटल हमारे यहाँ पे चालीस फंदे हैं घेरे में। अगर आप तीस फंदे भी रख सकते हैं, अगर आपने इस तरह का घेरा नहीं बनाना है, ज़्यादा चारों तरफ का थोड़ा हल्का ही रखना है तो आप यहाँ पे तीस फंदे भी रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चालीस फंदे रखे हैं। मैं चारों तरफ अच्छा लगता है जब हम लड्डू गोपाल जी को पहनाते हैं तो चारों तरफ से इस तरह से अच्छे से आ जाती है पीछे से। तो इसी तरह से हमने यहाँ पे चालीस फंदे रखे हैं। तो इसके बाद मैं यहाँ पे दो सिलाइयाँ, ये देखिए एक दो तीन, तीन सिलाइयाँ हम इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। फंदे बढ़ाने के बाद तीन सिलाइयाँ उल्टा उल्टा दोनों तरफ से इसी तरह से बढ़ाएंगे, सॉरी बनाएंगे। दो सिलाइयों पे फंदे बढ़ाने के बाद तीन सिलाइयाँ बाजू के फंदे मैंने घटाने के बाद दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाई थी, उसके बाद दो सिलाइयों पे फंदे बढ़ा लिए हैं। फंदे उसी तरह से बढ़ाए हैं जिस तरह से हम बढ़ाते हैं। अब हम तीन सिलाइयाँ यहाँ पे उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करते हैं।
और इसके बाद आपको फिर दिखा देते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको बताया है। आप मिनटों में ही इस ड्रेस को बना सकते हैं। ज़ीरो नंबर कान्हा जी के लिए आप, जो सबसे छोटे कान्हा जी होते हैं, उनके लिए मैंने ये ड्रेस को आपको बताया है। और पहनाने के बाद खूब ही सुंदर लगेंगे, काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी। ये देखिए, बहुत ही इजी तरीके से बहुत सुंदर लग रही है ये ड्रेस भी, और इसके बाद ये भी ड्रेस बहुत सुंदर बन के आएगी। सेम उसी तरह से बना रहे हैं जिस तरह से ये इसको बनाया है। तो चलिए, और ये ड्रेस मैं किसी की डिमांड पे बना रही हूँ, ये देखिए। तो चलिए हम तीन सिलाइयाँ बना लेते हैं, इसके बाद आपको फिर दिखा देते हैं। दोनों तरफ से इसी तरह से उल्टा उल्टा बनाना है हमने इसको। तो चलिए बनाते हैं। एक सिलाई हो चुकी है, दो सिलाइयाँ और बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बना ली हैं, जिस तरह से हमने यहाँ पे बनाई हुई है, एक, दो, तीन। अब हम क्या करेंगे, उल्टी तरफ से हम ये देखिए ये सारे फंदे घटाएंगे इस तरह से। एक बार बनाया, दो बार और ये तीन बार। दो फंदों को बंद करेंगे इस तरह से, दो फंदे बंद कर दिए। अब ये एक बार बनाया, दो बार बना लिया और ये तीसरी बार, एक फंदे को तीन बार बना लिया है। उसके बाद हम दो फंदे यहाँ पे बंद करेंगे इस तरह से। ये देखिए एक और ये दो। फिर से दोबारा रिपीट यही करेंगे, एक बार बनाया, दो बार और ये तीन बार। अब यहाँ पे दो फंदे हम बंद कर देंगे। तो चलिए सारे फंदे घटा लेते हैं इसी तरह से। ये देखिए इस तरह से, इसी तरह से ये फंदे घटाए हुए हैं, तो घटा लेते हैं यहाँ पे, फिर दिखा देते हैं एक बार। तो चलिए बंद करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी ये अच्छे से सभी फंदों को मैंने बंद कर दिया है और यहाँ पे ये देखिए इसी तरह से हमारी ये दूसरी ड्रेस भी बन के कंप्लीट है। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है और बनाने में बिल्कुल आसान है और जीरो नंबर कान्हा जी को एकदम से ये फिट आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से तो दोनों ड्रेस अच्छे से बन के कंप्लीट हैं। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है और बनाने में तो बिल्कुल ही आसान है, बिगनर्स भी इसको बना सकते हैं। और ये देखिए हम कुछ इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। यहाँ पे स्टोन वगैरह लिए हैं और ग्लूगन की मदद से इनको सभी पे चिपका लेंगे। तो चलिए चिपका लेते हैं, इसके बाद आपको दिखा देते हैं। हमने यहाँ पे स्टोन लगा लिए हैं, इस पे वाइट कलर के, इस पे ब्लू कलर के, इस तरह से ये देखिए दोनों ड्रेस अच्छे से हमारी बनके कंप्लीट है।
ये देखिए, आप देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर लग रही है दोनों ड्रेस। अगर आप चाहते हैं इसके साथ की टोपी बनाना तो मैं अगली वीडियो में आपको इसके, इन दोनों के साथ की टोपी बताऊंगी, किस तरह से हमने बनानी है। टोपी भी हमने उसी तरह से बारह फंदों से शुरुआत करनी है। ये देखिए, यहाँ पे, और बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही इजी तरीके से दोनों ड्रेसेस बनके कंप्लीट है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर LIKE करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये जीरो नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए आपको ड्रेसेस कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।